यह सार भाई गलती करने में दिक्कत नहीं है, गलती दोहराने में दिक्कत है, गदा आदमी वो है जो सेम गलती दोहराता है, बुद्धिमन आदमी वो है जो हर बार नहीं गलती करता है, तो गलती करो कोई समस्चा नहीं है, हर बार नहीं गलती करो, एक रिशी कपूर कर अलका अगला एपिसोड आज हमारे बीच में बेहत अमेजिंग प्रस्नालिटी मोजूद है I think कोई जादा इंट्रोड़क्शन की जरुती नहें नहीं बड़ा बिजनस.com के फाउंडर एशा का वर्ल्ड का सबसे बड़ा अंटोपिनोर्शिप का चैनल ये चलाते है हर घर में पॉजिटिविटी, मोटिवेशन इन्हों ने पहुचाया है So please welcome Dr. Vivek Bindra on our show Thank you Beautiful So ये जो मोटिवेशन और पॉजिटिविटी और बिजनस का पिविटल पॉइंट के आरा जब आपको लगा कि इसी में आपको करियर बनाना है देखे, ऐशा मोटिवेशन स्पीकर जिसकी बात में इतना दव हूँ सेखलू बार, हजारो बार सुनने के बाद भी लगे यार ये सबसे दमदार बात कही है हर बार वो नया मीनिंग देता हूँ हर बार वो मीनिंग ऐसे से क्रियेट करके देता हूँ आप लोग की अनलपी की भाषा में ऐसे-इसे मीनिंग क्रियेट करके दे आपो तो वो मोटिवेशन स्पीकर थे स्रिलोकीनाथ सर्वलोक महेशुरम भगवान श्री कृष्ण जिन्होंने ये एक ऐसी अमर वानिंग दी गीत, एक ऐसे गीत गाया है उन्होंने किस समय पे क्राइसिस के सिवाए जाखड़ा लड़ाए, टेंशन परिशानी आसपास उस्टमें मन बहुत विचलित था अरजुन का वो विचलित मन में उन्होंने नियूरो लिंग्विश्टिक प्रोग्राइमिंग करी है नियूरो मतलब ब्रेन ब्रेन के लैंग्वेज को रिप्रोग्राम कर दिया अरजुन की ब्रेन का लैंग्वेज शरू में क्या था मैं जीता तो भी हारा, मैं हारा तो भी हारा अगर मैं हारा ही हारा तो मैं युद्धु क्यों करूँ यानि कि पूरी तरह से हारा हुआ वैक्ती वो उसकी brain की language थी तो उस brain की language को उन्होंने क्या ऐसे mental maps create करके दिये ऐसे neural pathways बना करके दिये क्रश्ण ने कितनी दिर में तादिस मिनेट में नए mental frames को shift कर दिया पूरा adjust कर दिया नया perception create कर दिया see things worse than they are see things as they are see things better than they are game change कर दिया पूरा आपकी mentality और reality में फरक ला दिया impact create कर दिया तो असली जो सूतरे जो मुझे मिले वो जब भी मैंने कभी किसी विदेशी कोर्स को देखा सुना आपने शुरुवाती करियर के दिनों में 2011-2013 में डूंडता था बाद मेरे को समय मैं आया मैं गलत कर रहा हूँ है किदर जा रहा हूँ है इदर उदर वो मिर्क तरिश्णा वाली बात है इदर नाभी के अंदर इत्ती सुगंद है और इरन भाग रहा है इदर उदर अपने घर में भगवा जीता है इदर उदर भाग रहा है यह में बुद्दा है ठीक बात है कि नहीं जी So that's the beginning So एक चीज़ मैंने देखी आपकी जरनी में मैं काफे समय से फॉलो कर रहा हूँ आपकी जरनी को कि आप पंगे लेते रहते हो याने कि कभी एक लाख लोगों का वेबिनार कर डाला कभी अभी एंटुपिनियोर्शिप लॉंच पैड आप डाल रहे हो थर्टी थाउजन का कर रहे हो तो यह जो रिस्क टेकिंग है जो इनोवेट आप करते हो रिस्क लेते हो मैंने देखा बहुत सारे उन्टुपिनियोर एक लेवल पर आकर करके कमफट जोन में आजाता है रिस्क नहीं लेते है सो वो ड्राइवज यू देर पोट इंस्पाइस तो टेक दीजरे चीजना वाई है और ऐसbn την अधर भाई यहाम प्री सपोजिशन देते हैं आप अनल P की बहाशाPE standards ऩे अर्ष्क मेरा नहीं है दि य रिस्क कुछा यह जो नहीं आ रहा है कि क्या बात करदिया आपने मैं का रिस्क ले-रहा हूँ ए रिस्क बचारए उसका जो मिस्स कर जाएगा, चोंकि सीट ही 30,000 है, तो जनता रिस्क में है, मैं रिस्क में नहीं हूँ, आप प्रॉब्लम ही है, कि मैं 30 की 31,000 कर रही नहीं सकता, अब कुछ भी कर लो हूँ, डिजिटल होए तो मैं 30 लाग कर सकता हूँ, मैं रिस्क क्या, रिस्क तो उसका जो बचारा छूट गया, क्योंकि आपकी इधर वाली सीट निकल गया, आपकी इधर वाली निकल गया, अब यह वाली जा रही है, अच्छा पता जगडा किस बात का है, नहा जगडा चल राज कल, बोलो हमारे को चार सीट इकट्थी चाहिए चाहिए, चार सीट इकट्थी चाहिए, एक लाइन में सीट इकट्थी, अब कहीं कोई आ गया, तो रिस्क किसका है, आप बाउंस बेक की, मैंने सबसे पहली बार जब आपको देखा तो आपने बाउंस बेक की बात की ती, कोई ऐसा किस्सा आपकी लाइफ से, जहां पे बाउंस बेक किया होगा, इस चार पास बार हुआ मेरे साथ, बहुत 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 बहुत, रिस्टेशन के डिप्रेशन के, रिस्टेशन के डिप्रेशन में, जा करके, अपना क्या में मुद्धा करेज का, मैं क्या माइंड से अंत्रपने और हूं, आप मेरे को डरा हैला सकते बिलकुल किसी भी परस्थेती में आप मेरे को मेरी एक specialization है मुझे सब कच्रा फैला हुआ दे दो मैं प्रॉब्लम solver हूँ मुझे कोई बड़ी प्रॉब्लम उठा दे दो मैं सॉल्व कर दूँआ एक अबर ऐसा हुआ था कि हमने एक NBFC के साथ पार्टनर किया था एक एडुवांस था या कौन था और उसमें क्या हुआ हमने बोला कि आपकी education के लिए यह बैंक आपको लोन दे देगा तो हमारे यह कुछ sales की टीम ने क्या किया उस sales की टीम को वन थर्ड के आसपास incentive मिल जाता था revenue का ठेके तो उन्होंने यहां से loan अप्रूव कराया कस्टमर से पैसा कस्टमर का पैसा किस ने दिया बैंक ने दिया हमारी कंपनी में पैसा आ गया इस आदमी को उसका वन थर्ड मिल गया और कस्टमर ने इसको EMID नहीं कॉंट्राइट कैंसल कर दिया तो उसकी भी लाइबिलिटी आ गई और इसका वन थर्ड जा चुका था यह न एक महीना ऐसा हुआ कि revenue हमारा उस महीने में हमारा lifetime highest revenue हो गया हमें समय अभी observe करी रहा था दूर से को मैं operations में नहीं हूँ जब तक पकड़ पाते तब तब तक मैं उस 50 करोड पे मैं अपने चैनल को अपनी टीम्स को salary और incentives दे चुका था तो यानि की 100 करोड की sale पे मेरे 50 करोड की cost आ चुकी थी और sale 100 करोड की हुई नहीं यानि केवल 50 करोड की cost आ गई बैंक की liability और खड़िये हुगई वो सब net off करके मैं 55 करोड के loss में आ गया अब क्या करता मेरे पास 110 office धाया ज़रा आदमी काम कर रहे अब मैं सबको लपेट हूँ और सबसे जगर डानू यह क्या करूँ courage build करूँ कि नई भाई करजा नहीं courage चाहिए पहले courage रखा मैंने किसी से किसी को penalty नहीं डाला किसी को office से नहीं निकाला किसी को खुश नहीं बोला यह समझ गया कि यह गलती मेरी थी मेरे operations में ऐसी कभी कमी रही है इसी कारण मुझे 45-50 क्रोड का नुकसान हो गया अब मैं क्या करूँ कि दुबारा ना हो जब भी आएगा crisis तुरंद बनाएंगे process rule है जब जब आएगा crisis तुरंद बनाएंगे process यह crisis मतलब leakage उस leakage के अगेंट ऐसा क्या process बनाएंगे दुबारा ना हो वाई यह सार भाई गलती करने में दिक्कत नहीं है गलती दोहराने में दिक्कत है गदा आदमी वह है जो सेम गलती दोहराता है बुद्धिमन आदमी वह पिहार उमर में करो पर फ्रेश गलती करो जब crisis आए नया process बनाओ तो वो एक था एक मैंने बुमन रानी जी के साथ एक वीडियो में बता दिया था जब मेरा मकान बिकना पड़ गया था मोई तन खा देने के लिए एक बार 2015 में हुआ था अंत्रपनियोर्शिप इसी को कहते पंदरा सेकिंड में बीस सेकिंड में नीचे गिर जाएगा जिंदीगी ओवर चांस नहीं बचनेगा अगर कोई प्रकॉशन नीचे गद्दे बच देना तो नहीं बचो गद्दे हो तू भी बचना कप मुश्किल है राइड ऑंत्रपनियोर्शिप क्या है उसी बीस आदमी रोता है किती रात है आदमी अखेला हो जाता है जैसे आपके बिजनस में दिक्कत आए एंप्लोई क्या कहते है चलेगी नहीं कंपनी तुरन छोड़के भागने लगते है जैसे दिक्कत आए तो आपको पीछे का पार्टनर आपको माल सप्लाई करना बंद कर देता ह जैसे दिककत आजाया बैंक सबसे पहले हाथ करने वाले आजाती है और लिच और आदमी को तियार हो जाते है आप देखो न डिमके साथ में मजई वाला यह गया सब्सक्रागा उसको तर फेसे लिमनें क्तेनिगे से रहे हैं सब्सक्राइब ना जैक कर ले कि और को ओर बिलकुल मरने से पहले और को और खा कर और ता है उसको अब आप होता है entrepreneur की असली जंदेगी है सई लिए अगर आप entrepreneur बनना चाहते हो तो भाई पहले जा नोकरी करते हो नो वह entrepreneur करके देखो क्या रात कैसी राते कैसी जंदी की बतानी पढ़ती है फैशन का टाइम ने मिलता को गुमने फिरने का मुझे याद नहीं आता दस बारा साल में शुट्टी मारी होने कभी मुझे समय में नहीं आता है और वो जब तक आपके अंतर वो जजबा पैशन नहीं होगा छिसा आपको लगता है देखके न कईल लोगों लगता रहे बड़ा फामाut बड़ी गाड़ी ये वो सैकडों हजारों मुशीवति सास लेके चल रहा होता हूँ सैकडों हजारों तकलीफ़ सास लेके चल रहा हता हूँ पर क्या है मुद्धा ही है रिमें प्रॉब्लम सॉल्वर हर समय देखो उसको सॉल्व कैसे करें आगे कैसे बड़ी है प्रोग्रसिव मैंड्सेट होना चीए यह मुष्टर लोग फस जाते हैं आप बड़ा अच्छा काम कर रहे हो यह सब NLP से गाते हो लोगो इसे गाव आप जलूरी है दिए लोग अटक जाते हैं वो क्या बताते हो कि मेंटालिटी और रियालिटी कोछ और है अब की मेंटालिटी कोछ और है जब मेंटालिटी खराब तरीके से रियालिटी को देखें कि तो गेम ओवर आप देखो इवेंट था नो मीनिंग आपके साथ जो सामने उसमें दम नहीं है आपने उसके बारे में क्या सोचा समझा है सब जारा दम उसमें पूरा दम उसमें यह दिया दाच देखो इसमें बहुत लोग बताएं इसके पर एक लगसेशन करेंगा आपके साथ में लेकिन अगर की वोड पकड़ लो तो है इंटरपेटेशन क्या है गा की इटीक है इंटरपेटेशन है कि हbacks आज अजब हम बड़ी प्रभम सफ़ॉप कर रहे होता है आपको तो हुष्पार्ब्र को दन्यवाद करते हैं आज 500,000 क्रोड करें ड़ी परेंव कर देंपे क्या बात कर दी जान है ना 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 करेज का मतलब है करेज तो फोकस अमिट स्टॉल प्रॉब्लम में दाट वन सेलुशन विचिन स्टॉल वाल प्रॉब्लम यस मुद्दा क्या है आस पास बहुत कुछ हो रहा हुआ आपको एक चीज उठानी और सब कुछ बदल देगी तो एक चीज जब आपने यहां बात करी की mentality की तो हम कई बार देखते हैं कि कई बड़े-बड़े entrepreneurs भी recently इस pressure में आकर के suicide कर लेते हैं और मेरा काफी सारा काम mental wellness और इस चेतर में रहता है तो आपका क्या मानना है कि एक inner well-being की state बहुत ज़्यादा ज़रूरी है एक entrepreneur को एक successful business create करने के लिए because जैसा आपने का setbacks आएंगे failures आएंगे rejections होंगे तो in situations के अंदर many people they are not able to show this courage they give up sometimes few people they just quit and some people they commit suicide जैसा CCD के honor ने किया so what's your take on that मेरे टेक क्या है मैं तो कृष्णे का टेक लेते हूं वो ही लेते हैं चटी अध्याए के सात्वाश लोग ध्यान योग है चाप्टर गनाम जिसमें आपका माइंड के से mental well-being जिसमें आप काम करते हूं क्रिश्णा ने अर्जुन को दी mental well-being कि आप इंकर mental well-being दे दी अर्जुन शुरुवात में क्या कह रहा है कह रहा है कह रहा है गांडी वं समस्वते हस्तात त्वक्चा एवपरी दख्यते त्वक्चा जनरी मेरी भगवान इता टेंशन में हूं और रो महर्चस्च जाय थे रॉंटे खड़े हो गए मेरे अशुरु पूर्ण को लेक्षन आखो से आसू बह रहे हैं यह स्टेट थी अर्जुन की पहले तीन-चार मिनिट में पांच मिनिट छे मिनिट में और आकरी के जो पैंतालिसवा छे आलिसवा शेवा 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 क्रिट अलक्तीव उसमें क्या था कि बहगुण जो आपने आदेश दिया हो करने जारहों में त्वत्प्सारदान उच्छत कि मताब की क्रपा से मुझै यह मुँदा मिला है प्रिशन ने Boh 10िए मुश्न मन को जीतना मुश्किल है अब याब mental well-being ही तो करा रहे हो अर्जुन क्या कहते है जितात्मन प्रशान तस्या जिसने मन को जीत लिया उसका मन प्रशान्त हो जाएगा प्रकरश्ट रूपे रहे हैं मेरा फोकस नहीं हिलने वाला कुछ भी हो रहा आपके आजू-आजू-आजू मैं । यतना प्यारा भोलते हैं मन जीनने का मतलब आपका भायंकर फोकस, आप उनको बहुत खता है, वो रिल्स आती है बहुत सारी, आपको लोग पूछते हैं, आपको पूछते हैं, आपको लोग पूछते हैं, सोशल मीडिया खराब छीजा है, यहाँ अप में नहीं सकता है, जिस रिल्स से मेरे गोल पर वह आपको आप से जादा जानता है अपके अलगोरिदम एसे रीड कर रहा है तो जिसने मन जीत दिया उसको परमात्मा तो मिल ही गए राइट लेकर अब सुनना जो आपका क्वेस्चन था शीत ओशन सुख दुखेशु तथा मान अपमाने हो यानि कि छे स्टेज़ेज में वो न्यूटल रहने वाला है शीत सर्दी उष्ण गर्मी सुख दुख मान अपमान ये छे स्टेज के अंदर वो क्या होने वाला है वो प्रशान तस्या प्रक्रश्ट रूपेन शांत इतना शांत हो जाएगा जैसे प्रशांत मास आगर समुद्र के अंदर जो है ना शांती होती है बिल्कुर नीचे जाकर करके उपर थोड़ी लेहरे दिख रही होता है उपर किती भी लेहरे आरी हो आसपास में यथा दीपो निवातस्त नेंगते सुपमा स्मृता जैसे दीपक है जब हवा नहीं चल रहे हो तो दीपक एकदम स्थिर रहता है जब हवा नहीं चल रहे हो ना इंगते नहीं हिलेगा सुपमा मैं ऐसी उपमा दे रहा हूं कृष्ण करे मैं आपको सिमिली मेटाफर दे रहा हूं क्या है सिमिली मेटाफर जिस तरह है योगी नो यत चित अस्य ऐसा ही ऐसा फोकस आदमी योगी होता है जिसका जो चित होता है वो अंदर से इतना स्टेबल होता है आजू आजू कुछ भी हो रहा हो यह में गेम तो इसलिए आप लोग सब YSR को जरूर सुनो भगवद गीता साथ में जरूर पड़ो बगवद गीता पड़ोगे तो आपके पास में ऐसा mental well-being आ जाए उड़ा नहीं सकता आपको interpretation so lovely beautiful in fact जितना भी गीता के लेसंस देखते हैं तो पता लगता है कि जितना भी brain के बारे में mind के बारे में जो भी लिखा जा रहा है ultimately rooted वो यहीं से आता है root में कहीना कहीं मिली जाता है पक्का मिलेगा so आप अपनी organization में mental well-being के लिए क्या करते है how you manage the mental well-being जितना करना चाहिए भी उतना नहीं कर पारे हम पर एक काम करते है हमारे हम गेस्ट बहुत सारे बुलाते हैं जो super stars है अपने जंदेगी में और उनके साथ अपनी team के लिए एक lecture एक session जुरू करा जयते है to that they get access to a giant believer they get a mental access of a giant believer he is a giant believer तो मेरे को mental access मिल गया रही सोस्ता कैसे बन दा अभी हमारे आपे एक बड़ी जबरस विक्ति है एक बड़ा इंस्पायर वगा उनसे Manindar Jit Singh Bitta चा रहे इतने बं गोलिया उन्होंने खाया 14 बार बंो और गोलियों से पूरा शरीक खतम हो चुगा है पैर में लोहा ही लोहा है लोहा लोहा है All India Anti-Terrorist Front के चैमन है जब उन्होंने आखर के बोला मैं देगा आधे लोग रो रहे थे आखों में आसू थे क्या आप बैंकर जाइन्ट बिलीवर When you get a mental access of a giant believer It can change the game अब भाई सब जब student ready होता है Teacher पहुँच जाता है जिंदेगी में student को पहले ready होना पड़ता है Teacher तो आ जाएगा Teacher के दिक्कत नहीं है मैं आपको बताओं ये मैं mental access को जब हमने सोचा तो ये इशान जी है पीछे खड़े ये और मैं सोच रहते हैं क्या करें हम ये दर्शा देंगे पूरी दुनिया को भाई साब सुन लो सारे के सारे ये बता देंगे कि entrepreneurship में जितना भारत का interest है वो आप सोचते थे खाली अमेरिकन भाई साब ये इंडिया is the next next 20 years are for India now क्योंकि याँ का population का advantage दूसरों के पास नहीं है Germany Germany जो है और जैपान जो है Germany और जैपान के जो नेटेभ साफलने वाले है मालव को नहीं? नहीं नहीं मालू Germany और जैपान एक्सटिंग्ट होने वाले अपको क्योंकि जम्मनी का जो birth rate है न इससे में हो गया ए मेरे क्याल याब अप 1 से नीचे आ गया है उसका आर्थ क्या होता है देखो बर्थ रेट एक एक एकॉनमी को चलाने के लिए टू पॉइंट को नहीं होड़ा चीमने मम प्रोग्रेसिव एकॉनमी तभी चलती है अगर आप अंडर वन आ गए तो मतलब आपका पूरा का पूरा समाज एक्सिंग्ट होने वाना है देखो म माटा पिता इनका हो गया एक बच्चा देख है तो 40 साल के बाद क्या होग 알ब माता पिता एक बच्चा रहे गया याने कि ओ आ अप बेसेजी खतम होने जा रहा है, भारत के पास यंग पॉपुलिशन है, इसका बहुत बड़ा अडवॉंटेज है, यौर आप जाओ ना थोड़ा, आप जाओ मैं तीन-चार-पांच कंट्री आपको ऐसी बता हुआ, जहां जब आप रात को निकलोगे, नाइट लब्स में ना, दिखते ही नहीं है, हर जगे वाइन पी रहे हैं, कठे बुड़े बैटके पीज़ा खाते हैं, गप मारने हैं आपस में, बुड़े देश हैं ये, जिनकी एवरेज एज 45 साल, 46 साल, 47 साल, यानि कि यहां पर यंग पॉपुलेशन है ही नहीं, क्योंको लोग बच्चे क नहीं हुआ था, तो हमने काफी बच्चे कर दिये, तो इससे में हमारे यंग पॉपुलेशन है, हमारे आवरेज एज 24, 25, 26 साल की है, जब इतनी सारे यंग लोग मिलके काम करेंगे, तो इंडिया का समय आने वाला है, और यह उन्ट्रपनिर लांच पैड वे, हम उनी लोग को बुला रहे हैं, जो पहले हजार दिन और दो हजार दिन के बिजनस के समस्याँ से जूज रहे हैं, उनको हमा करके मदद करें, वहाँ पे उनको आक्सस दें, ऐसे जाइन बिलीवर्स का, इसलिए अपने पूछा, के ता बड़ा पंगा लेते हो, आपको रिस्त नहीं लग तो आप पहुँच रहे हैं, जी बिल्कुल पहुचेंगे, पूछेंगे, जनता के साथ पहुचेंगे, आपने एनलप के स्टुटन्स को ले कि आई है, बिल्कुल आपका सुभाबत करेंगे, आपको हम देंगे, कॉम्पलिमेंटरी सीट, हमें खुशी होगी, आप लोगों स्टुटन्सक्त का साथ एंट दोझे that एक माना मुःथा, लुद कि विल्कॉचेंगे सीट, हमें और एके में से एकश्क्रीनुचेंगे, अजनो में बिल्कुल यहिए ब्लुचर हो शेक्टेंगे, पंज़ इसके लिए खीने परपॉस के लिए किसके लिए, परपॉस के ल बैलेंस को खतम करना है और इक ही निषया में जलिए जिएदा बैलेंस करके धिशाओं जाओं ना वार्फ इवल्स वॉट टू मेने जरूरे वे जिरू गोल्स युख्वत धुण्ध होना चीए लेकिन युक्त के पीछे परपस एक हो, तो मेरा सोना भी मेरा बिजनेस है, मेरा जिम जाना में वोक आउट करता हूँ टेट गंटे का रोज, छूड़ता नहीं, भेंकर वोक आउट करता हूँ, तो वेट लोस की बड़ी इंस्पिरेशनल जैनी रही है, 30 kg of fat, not weight, 30 kg of fat, also weight, याद रखना कभी, weight loss की tension मत लिया करो, fat loss की tension लो, बॉड़ी में weight में तीन चीज़े होती है, muscle, fat और water, आपको water और muscle बचाना केवल fat खतम करना है, तो इसलिए वेइंग मशीन में जाना नहीं देखता है, पर देखें तो 30 के लोग कम हो गया, और इस में diet पर बहुत धियान रखता हूं, बहुत calculated खाता हूं, यह खाना है, यह नहीं खाना है, मैं रहे हर चीज़ को खाना है, चेक कर रहता हूं, मुझे क्या देने वाना है, यह में क्या देगा, क्यालरी के साथ nutrition है, तो चलेगा, क्यालरी के बिना nutrition ना तो game over बैस अब दो समोसे और एक ग्लास कोक से पीलो दो समोसे एक ग्लास कोक शाम को पीलो आपके तेज़ जार क्यालरी होगा जितनी total नहीं थी game over क्या करोगा अब जन्देगी में जन्देगी बटूरा जैसी हो जाएगे तो अब बड़ा अच्छा है बात है हम सब के लिए एक ही काम करते हैं कि हम पूशिश करें यह समझे के देश हमारी फैमिली है अगर मैं केवल एक ही फैमिली अपनी फैमिली के लिए सोचूँगा ना तो लाई में बहुत जारा कुछ करनी पाऊँगा तो इसलिए फैमिली से पर रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप भी मेरे साथ जुड़े और आप भी मेरे साथ में और मिल करके कॉंट्रिबूट करें आपको पर्परस जब इतना स्ट्रॉंग होता है तो फैमिली वाले अपने आप उसे जुड़ जाते और समझ भी जाते है तो कहीं बार आप सुभागिशाली जुड़ जाएं करें बार आप दुर्भागिशाली होते नहीं जुड़ते है पर इसलिए बड़ा important है अगर आप लोगो align कर पाते हैं अपने साथ तो बहुत अच्छा रहता है प्राइ ये करता रहना चाहिए तभी आगे बढ़ पाती है बात Beautiful विवेग जी चलिए so rapid fire with Dr. विवेग बिंदरा सुबह उठके पहला काम जो आप positive start करने के लिए करते हैं सबसे पहला काम positive start करने के लिए मेरा रहता है work out fitness योगा या जिम आपके लिए mental peace का perfect formula क्या है दोनो दोनो आप कर रहे है एक आदत जो आपकी जिसने आपकी life बदल दिये अपकी favorite stress buster activity क्या है एक skill जो आपकी हिसाब से सब को आना चाहिए skill सीखने का skill इंट्रोवर्ट या एक्स्ट्रोवर्ट लीडर बनने के लिए कौन सी quality ज़्यादा बेटर है जब जिसकी जुरूर पड़े एक entrepreneur में कौन सी quality होनी चाहिए according to you सबसे important clarity अगर आपको किसी historical figure के साथ डिनर करना हो तो कौन होगा historical figure जिसके साथ डिनर करना हो बहुत सारी decide कर रखे है मैंने पर I think मेरे परम गुरू जो इस कौन के संस्थापक अचारे है शिलापरभपाद सबसे funny misconception जो लोगों को motivational speakers के बारे में रहते हैं अचली लोग कहते हैं misconception है पर आचली वो reality है कि motivation speaker आपको motivate कर देगा motivation speaker आपको motivate नहीं कर सकता है वो आपको केवल framework दे सकता है motivate आपको खुद को करना है खुद को तीन words बन describe करिये clarity, clarity, clarity अगर आप अपने 18 year old self को कुछ advice देना चाहें आज से तो क्या देंगे मेरे को fitness पर थोड़ा और पहले काम करना चाहिए था आपकी life को describe करने वाली movie का title क्या होगा नहीं नहीं मेरे पर बायोपिक नहीं बनेगी वो बीच में एक ख़बर चली थी वो आपने मजाग किया था ऐसा अगर एक वर्दान आपको मिल जाए तो आप क्या मांगेंगे वर्दान यही मांगूंगा कि भगवान आप मिले को आशिरवाद दे कि मैं अपने लक्षे से ना भटकूं beautiful कोई mythological character जिनकी leadership style आप admire करते है actually mythology is a wrong word so it should be scriptures क्योंकि mythology का आरत होता है myth की पढ़ाई mythya so mythya नहीं है scriptures आध्यात में के real है और आपका प्रशन है कि किसकी leadership qualities को बगवान राम modern leaders में सबसे underrated quality क्या है according to you clarity clarity एक होबी जो आपको सीखनी है पर time नहीं मिलता dance कुछ वीडियो में किया है अपने steps मैंने clips देखा था last lesson जो आप audience को देना चाहेंगे अपनी journey से जो entrepreneurs अपनी journey शुरू कर रहे है उनके लिए एक last lesson last lesson basically यह है कि जब भी आप कोई काम कर रहे है न तो तीन चीज़ों को रखना है अपने अपने साथ में उत्सा, निश्च, धेर्रे उत्सा मतलब continuous enthusiasm निश्चे मतलब determination यह करना है बड़े उत्सा से करना है और धररे मतलब अगर result नहीं आया तो भी करना है तो उत्सा निश्चे धर्रे आप में उत्सा होना चीज़ करने के लिए आपकी बोडी लाइंगोज में तेखेगा निश्चे मतलब यह चाहिए यह चाहिए, determination फिर भी नहीं मिला, तो धहरे रखें, कोई बात नहीं मिलेगा, लगे रहो लवली विवेक जी, टोष शोट बट वरी क्रिस्प कानुशेशन, नाइस मीटिंग यू अमेजिंग कानुशेशन, थैंक यू मैं दव लवली यू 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 थी यू